हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका डे 29 में। आज हम 30 डे की इंपॉर्टेंट नोट सीरीज़ में सेकंड लास्ट चैप्टर पे चल रहे हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर 671 से स्टार्ट करते हैं। तो इसके पहले देखिए, हमने पढ़ा हुआ है कि जो लेंथ ऑफ केबल होती है अगर सेम सपोर्ट लेवल पे है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, L plus eight square by three L हो जाती है। लेकिन अगर सपोर्ट जो है वो डिफरेंट लेवल पे चले जाए, मतलब एक सपोर्ट यहाँ पे एक सपोर्ट यहाँ पे है, L one L two span है, H one H two height है, तो केबल लेंथ कितनी होगी। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट इजी फार्मूला है, आपको दोनों स्पैन को ऐड करना है, L one plus L two और plus two by three H one plus H two का square upon L one by L two. आप इस तरीके से कर लेंगे तो ये फार्मूला आपको तैयार मिलेगा और डिफरेंट सपोर्ट लेवल पे केबल लेंथ आप इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। फिर जो अगला पॉइंट हमारा आता है, जो मैक्सिमम रीडिस्ट्रीब्यूशन मूवमेंट का अलाउड है as per I S four five six, वो कितना है, थर्टी परसेंट है। ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन है। फिर ऑटो फ्रिटेज क्या होता है कि method of pre stressing thick cylinder से, इसी को क्या बोलते हैं, ऑटो फ्रिटेज बोलते हैं, ठीक है। फिर बात करेंगे जो as per I S one zero seven seven, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग जो क्लास साढ़े बारह का जो ब्रिक होता है, अप टू साढ़े बारह क्लास का ब्रिक जो होता है उसमें मैक्सिमम वाटर एब्जॉर्प्शन कितना अलाउड है, बीस percent by the weight allowed है। लेकिन कई बार क्वेश्चन आता है कि greater than class twelve point five तो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन कितना अलाउड है, फिफ्टीन परसेंट। ध्यान रखिएगा ये, ये क्वेश्चन में तभी आपका अप्लाई करना है जब क्वेश्चन में लिखा हो as per I S one double zero one zero double seven, ठीक है, तभी ध्यान रखिएगा, तभी ये ट्वेंटी परसेंट फिफ्टीन परसेंट का कॉन्सेप्ट आपको लगाना है, ठीक है। फिर बात करें जो डिफ्लॉकुलेटिंग एजेंट्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, तो sodium hexametaphosphate, sodium carbonate, sodium oxalate, ये क्या है, ये डिफ्लॉकुलेटिंग एजेंट्स हैं, ठीक है। फिर जो अगला पॉइंट है कि हमारा as per I S four five six at point of curtailment, तो जब हम कर्टेलमेंट करते हैं तो उसको कितना एक्सटेंड करते हैं beyond the point of requirement, D और ट्वेल्व डाया, ठीक है, डी क्या इफेक्टिव डेप्थ है, ठीक है, इतना एक्सटेंड करेंगे। और shear capacity at the point of cut off कितनी होनी चाहिए, one point five times of the section होनी चाहिए, ठीक है। और वहाँ पे शेयर एक्टिंग कितना होना चाहिए at the section, two by three times से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो तीनों प्रोविज़न बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में तीनों आ सकते हैं, ठीक है। फिर पीसीओ अगर किसी व्हीकल का निकालना है तो किसके किसके चीज़ों पर डिपेंड करेगा, वो व्हीकल डायमेंशन पे डिपेंड करेगा, ऑब्वियस सी चीज़ है, है ना, व्हीकल डायमेंशन पे डिपेंड करेगा। और क्या होगा, उसका स्पीड ऑफ व्हीकल पे भी डिपेंड करेगा, है ना। तो पीसीओ ऑफ व्हीकल हमें पता चल गया किसकी चीज़ों पर डिपेंड करेगा। फिर जो अगला पॉइंट हमारा कि methods use to establish horizontal control section कौन कौन से हैं, देखो तीनों टी वाले से पॉइंट हैं, ट्रायंगुलेशन, ट्राइलेटरेशन, ट्राइवर्सिंग, ठीक है, तीनों याद रखिएगा। फिर बात करें कि जो फ्लो नेट एनालिसिस होती है वो किस कहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होती है। अगर बहुत बाउंड्री के जहाँ पे विस्कोसिटी डोमिनेंट होती है वहाँ पे फ्लो नेट एप्लीकेबल नहीं होगा, है ना। बहुत शार्पली डाइवर्जिंग फ्लो होगा तो वहाँ पे भी हम फ्लो नेट नहीं यूज़ कर सकते हैं, और जहाँ पे वेक फॉर्मेशन हो वहाँ पे भी फ्लो नेट इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। फिर बात करेंगे जो tilting type of concrete mixer होता है उसके बेनिफिट्स क्या क्या हो सकते हैं, तो उसको देखिए इन सीटो में प्रीफर करते हैं। ड्राई मिक्सेस के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए टिल्टिंग मिक्सर किसके लिए बेस्ट सूटेबल होगा, तो ड्राई मिक्स के लिए आपको ध्यान रखना है। रैपिडली डिस्चार्ज करता है ना, दो से तीन मिनट के अंदर हम इसको मिक्स करके डिस्चार्ज कर लेते हैं। फिर क्लॉगिंग प्रॉब्लम इसमें होती ही नहीं है, है ना, क्योंकि हम जल्दी से इसको वॉश आउट कर लेते हैं, तो इसमें क्लॉगिंग प्रॉब्लम्स जैसा ट्रेमियो में होता है उसमें नहीं होता है। फिर इसकी कैपेसिटी देखिए कम होती है, लेकिन हाई मोबाइल होता है, कहीं भी हम इसको ले जा सकते हैं, ठीक है। बैचिंग इसमें पॉसिबल होती है कि इसमें वेइंग के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लगे रहते हैं, तो बैचिंग हम कर सकते हैं, ठीक है। फिर बात करें कि जो स्ट्रेंथ ऑफ ब्रिक्स होती है एज पर वन जीरो डबल सेवन, तो उसमें क्लास दे रखा है, क्लास डबल ए की अगर ब्रिक है तो उसका स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए, मिनिमम फोर्टीन एम पी होनी चाहिए। ए क्लास है तो टेन पॉइंट फाइव, बी क्लास है तो सेवन और सी है तो थ्री पॉइंट फाइव एम पी होनी चाहिए, ठीक है। फिर सीजनिंग के जो कुछ डिफेक्ट हैं, कपिंग, देखिए कपिंग किस लिए होता है, जब रेडियल और टेंजेंशियल डायरेक्शन में अनइक्वल श्रिंकेज श्रिंकिंग हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, कपिंग हो जाएगा, है ना। बोइंग की बात करें तो फॉर्मेशन अब क्या होता है, कर्वेचर हो जाता है, लेकिन कर्वेचर किसकी वजह से आता है, ड्यू टू ग्रेन इरेगुलरिटी आता है ना। फिर चेक्स की बात करें तो क्या होता है, थोड़ी सी <clears throat> एंड्स एंड्स पे क्या हो जाता है, अलग अलग थोड़ा होने लगता है, तो इसको क्या बोलते हैं, जो क्रैक्स डेवलप होते हैं टिम्बर में, जैसे ये है तो यहाँ पे क्रैक्स डेवलप होने लगते हैं, क्या होता है, ड्यू टू रैपिड ड्राइंग के चलते चेक्स डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। फिर बात करें हनी कॉम्बिंग किसकी वजह से आती है, तो हनी कॉम्बिंग देखिए यहाँ पे लिखा है कि जो स्ट्रेस डेवलप होता है ड्यूरिंग ड्राइंग, इसी वजह से क्या आता है, हनी कॉम्बिंग डेवलप हो जाती है ना, तो ध्यान रखिएगा। फिर बात करें कि जो लाइम कंक्रीट होता है उसके जो पैरामीटर्स हैं क्या होते हैं, जो उसकी स्लम वैल्यू है, जो डिजायरेबल स्लम वैल्यू कितनी होनी चाहिए, पचास से पचहत्तर एम एम होनी चाहिए। फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ एट नाइन्टी डेज कितनी होनी चाहिए, पॉइंट टू एम पी ए, और compressive strength at ninety days one point five M P होनी चाहिए, ठीक है। फिर बात करें जो नोशनल लोड लेते हैं as per I S eight hundred, वो कितना लेते हैं, point five percent of factored load लेते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, notional load point five percent of the factored load होता है, ठीक है। फिर जो सॉइल एक्सप्लोरेशन जो करते हैं उसमें देखिए बोर होल किसमें इंपॉर्टेंट है, एस पी टी में बोर होल करना पड़ता है, एस सी पी टी और डी सी पी टी में बोर होल नहीं करना पड़ता है, ठीक है। फिर थिक्सोट्रॉपी की बात करें तो ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता है, रिवर्सिबल होता है और टाइम डिपेंडेंट प्रोसेस होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, thixotropy is a function of, ठीक है। फिर बात करें कि लॉफ्ट क्या होता है, देखिए कि an intermediate storage space between two main floors without permanent access and height not less than two metre from the ground floor, ठीक है। तो जैसे आपने देखा होगा कि जैसे मान लीजिए आपका कमरा है, है ना, कमरे में आप देखते हैं यहाँ पे एक छोटी छोटी शेल्फ बनी रहती है, बिल्कुल दीवार से लगी हुई स्लैब के पास, इसी को क्या बोलते हैं, लॉफ्ट बोलते हैं, है ना, इसी को क्या बोलते हैं, लॉफ्ट बोलते हैं। इसको शेल्फ से बोल बोल सकते हैं कि एक तरीके का क्या होता है, स्टोरेज शेल्फ होता है, ठीक है। फिर बात करें फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितनी होती है एल एस एम और डब्ल्यू एस एम में, तो देखिए कंक्रीट के केस में डब्ल्यू एस एम में थ्री पॉइंट का फैक्टर ऑफ सेफ्टी लिया गया है और एल एस एम में वन पॉइंट फाइव लिया गया है। स्टील में वन पॉइंट सेवन था, एट था डब्ल्यू एस एम में, लेकिन एल एस एम में वन पॉइंट वन फाइव लिया गया है। तो ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आता है। फिर कोर डेप्थ का क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है कि वीट की कोर डेप्थ कितनी होती है, फोर्टीन सेंटीमीटर, फिर शुगर केन की सत्रह और राइस की उन्नीस होती है, ठीक है। तो डायरेक्ट वैल्यूज़ आ जाती हैं।
फिर बात करें जो क्यूमुलेटिव एरर होता है या सिस्टमेटिक एरर होता है वो directly proportional to the length of line होता है। लेकिन जो कंपनसेटिंग एरर या फिर जो एक्सीडेंटल एरर होता है वो किसके होता है, under root of length of line होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारा आज का पॉइंट था, इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट थे, ठीक है। लास्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं। Thank you so much for joining me.